Hello everyone, welcome to my channel दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है और जो न्यू सब्सक्राइबर हैं उनका हारदिक अभिननदन है दोस्तों कैसे हैं आप सब? मैं अंकेता जबलपुर से कर रही हूँ आप सब का स्वागत अपने एक न्यू डिस्कृशन व्लॉग में जहां दोस्तों इसे मैं डिस्कृशन व्लॉग इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अकसर मेरे व्लॉग में डिस्कृशन ही होता है मेरे अपने विचार होते हैं जो मैं आप लोगों के सामने प्रकट करती हूँ हमेशा मेरे आसपास जो हो रहा होता है मैं उसी से कुछ न कुछ चीजों को जो है मंधन करती हूँ और फिर सोचती हूँ कि इन सब चीजों के पीछे भी कोई न कोई कारण है कोई न कोई रीजन है तब ही मेरा माइंड यहाँ पर फस गया है स्ट्राइक हुआ है सडली यह चीज मेरे मन में तो मैं इसे आप लोगों तक पहुँचाऊं आप लोगों तक इस पर विचार विमर्श करूँ तो आज का व्लॉग मेरा डिसकुशन व्लॉग है दोस्तों हम कितने एजुकेटेड हैं कितने अच्छे हमारे संसकार हैं इतने अच्छे हमारे विचार हैं, कैसा हमारा रहन सहन है, कैसी हमें परवरिश मिली है, ये सभी बातों का पता तब चलता है, जब आप बहुत बड़ी कठिन परिस्तिती में भी सम्हल कर वेवर करके आगे निकल जाते हैं. या फिर आप अपने से नीचे तबके के लोगों के साथ बात व्योहर करते हैं, उन्हें हैंडल करते हैं, उन्हें प्रोथ साहित करते हुए एक अच्छा सामन जस्ट से बनाते हुए आप आगे बढ़ते हैं. इन्हीं बातों से पता चलता है कि आपकी परवरिश, आपकी एज दर्थ होता है. आजकल का जो मौहल चल रहा है उसमें अगर कोई लड़की highly educated है और अगर वो आकर बड़ों के पैर चुकर आश्रवात ले लेती है या कोई भी सदसे, कितनी भी बड़ी पोस्ट पे हो चाहे, वो लड़की हो, लड़का हो, कोई भी हो, अगर वो अपने से बड़ों का सम्मान करना नहीं भूलता, अपने से नीचे तपके के लोगों के साथ प्याल से व्योहर करना नहीं भूलता, उसे ही सबसे ज्यादा अच्छा माना जाता है. अगर कोई लड़की high heel डालके और लोगों को इग्नोर करके वहां से निकल जाए, वो बड़े हैं, चोटे हैं, काका हैं, काकी हैं, मामा हैं, मौसी हैं, इन सब बातों को इग्नोर करते हुए, वो निकल जाए high hello करके, तो वहां पर वो कितनी भी educated हो, कितना भी उसकी अच्छी परवरिश हुई हो, लेकिन वहां पर ही उसका आंकलन कर लिया जाता है कि वो किसी काम की नहीं है उसकी पढ़ाय लिखाए किसी काम की नहीं, कठिन से कठिन परिस्थिती में अपने मन को शांत रखके, कुस्से के टाइम में अपने आपको इस्थिर रखके, बुरी से बुरी परिस्थितियों में सोच विचार को साध के, अपने सही decision के माध्यम से आगे बढ़ जाने वाल अपना परिचाय, अपने परिवार का परिचाय, अपने संसकारों का परिचाय देते हैं, लेकिन आज कल का जो माहौल है, या हम जितनी टेंचन में रहते हैं, हम जितनी परिशानियों में उल्जे होते हैं, ये असंभव है कि कितनी भी अच्छी आपकी शिक्षा हो, कितनी भी अच्छी आपका परिवरिश हो, कितनी भी अच्छी सीख आपने ग्रहन की हो, थोड़ा बहुत डिस बैलेंस होना माइंड का तो चलता ही है, बनता ही है, होता ही है, आप कितना भी अपने आपको इस्थिर रखें, लेकिन जब आपके सामने कोई संकट आता है, कोई विपर अगरे घर परिवार में आ जाती है, कभी हमारी हेल्थ इशू को लेके कुछ चीज़ें हो जाती है, जिसमें हम घबडा जाते हैं, फ्रस्टेट हो जाते हैं, इवन बच्चे, बड़े, बुड़े, सभी इन परिस्थितियों से आगे जूचते हुए बढ़ते हैं, और कहते अपमान कर दिया, तो मैं चाह के भी उस चीज़ को वापस रिपीट नहीं कर सकती, और उसके बाद में किसी का कितना भी सम्मान करती रहूं, उसे मेरी वो बातें शूल की तरह चुप चुके होंगी, मेरी एक धारना बन चुकी होगी, और उसे मैं चाह के भी नहीं मिटा सक कि अरे जो टाटा बिल्ला है, वो तो आप टाटा बिल्ला बन चुके है, उनके संगरश कर समय लौट गया, वो वापस से थोड़ी ना वापस गरीब हो जाएंगे, और उनको मेहनत करना पड़ेगी, और वापस से वो मुकाम हासिल करना पड़ेगा, मेरे कहने का मतलब यह ह कि जब आप अपने उस टाइम पर इस्ट्रगल कर रहे होते हैं, या कोई चीज आपके साथ हुई होती है, वो चीज अगर आप अपने आसपास होते देखते हैं, तो आपको अपना वही समय याद आता है, आपको अपनी वही उल्जने याद आती है, आपको अपनी वही पर जो मैंने अभी आपको बताया, समय लोट के कभी नहीं आता है, उस सिंस में जब हम किसी का विकट परिस्थितियों में आप मान कर देते हैं, कोई गलती कर देते हैं, कोई गलत डिसीजन लेते हैं, हम सिर भी पटक लेंगे, लेकिन फिर भी हम उस शण को वापस नहीं ला सकते इसलिए अपने आपको इस्तिर रखना बहुत ज़रूरी है, लेकिन ये असंबह है, ये बहुत मुश्किल काम है, कि आप उस घड़ी में अपने आपको इस्तिर रखें, आप सही डिसीजन ले सकें, असंबह है, ये हमारी प्रक्रितिय के खिलाफ है, हम चाहके भी ये काम न पह organization करते हैं, या योगा की बाते करते हूं, एक्युप्रेशर पॉइंट्स के बाते करते हूं, जो भी कुछ होता है मेरा मैं जितना जानती हूं, वह आपनों के साथ मैं، शेयर करती हूं, लेकिन, मैं कुंडली में भी उतना ही विश्वास करती हूं ग्रह नक्षत्रों मे मेरा उतना ही विश्वास होता है ठीक उसी तरह जैसे लोग बोलते हैं कि आमावस्या, पूर्णिमा और अलग-अलग जो फेस्टिवल्स होते हैं चोटे-चोटे से त्योहार होते हैं जिन में लोग गंगा नर्वदा इसनान करके अपने आपको पवित्र करते हैं दान दक्षना करते हैं बहुत सारी चीज़े करते हैं और ये रिच्वल्स हर हिंदू घर में आपको मिलेगा ही मिलेगा 95% लोग ये सारी चीज़े करते ही करते हैं लेकिन गंगा इसनान और ये सारी चीज़े तो हमें सिखाई गई है एक और इसनान होता है दोस्तों उसके बारे में आज मैं आप लोगों के साथ बात करूँगी वो इसनान होता है धुनी इसनान अगर हम करते हैं तो हमारे जो internal body organs होते हैं वो उससे शुद्ध होते हैं और उसका बहुत फायदा होता है internal body organs का शुद्ध होना क्यों जरूरी होता है ये सारी बाते मैं फिर कभी बताऊंगी आज मैं आपको सिर्फ इतना बताऊंगी कि जैसे आप गंगा इसनान करते हैं नर्वदा इसनान करते हैं वैसे ही अगर आप ये इसनान हफते में एक दिन जरूर करें तो आपको बहुत सार सोच में पढ़ जाते हैं वो सारी चीजें क्लियर होंगी हम बहुत अच्छा और सही डिसीजन लेने के मार्ग पिचलेंगे और ये इसनान सबको करना चाहिए इस तरी पुरुष सबको हमेशा की तरह मैंने इंपोर्टिंट चीज को इंपोर्टिंट बिंदू को लिख के दे दिया है ताकि आप लोग उसका स्क्रींशॉट ले सके और जो लोग उसे फॉलो करना चाहते हैं वो फॉलो करें अब आप का होगे कि धुनी इसनान क्यों जरूरी है हम तो इस्टीम बात ले लेते हैं आज कल तरह तरह के यह बात चले हैं लेकिन मैं आप से एक चीज कह दूं कि देखो गंगा इसनान नर्दा इसनान जो जिस धार्ना से जरूरी होता है जिस धार्मिक प्रवृत्ति को आगे बढ़ाता है इस टीम बात हमारे बॉड़ी रों को जो पोर्स हो होता है वह हमारे पूरे फुल बॉड़ी ऑर्गumber आत्मा हमारे आसपास की परिस्ति सबहीं चीज़ों को लेके बैलैंस करके आगे बढ़ता है internal body organs को सच करना क्यों जरूरी है क्योंकि हमें छोटी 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 सी व्याधियां लगी रहती हैं कहीं चलते चलते पैर मुरज गया कहीं हमको headache हो रहा है किसी भी रिजन से headache हो रहा है कहीं कलाई मुरज गई कहीं उगली में कट लग गया छोटी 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 सी जो व्याध आती है तो मेरे साथ जरूर शेयर कीजेगा तो इसी के साथ मैं आज का ये डिसकेशन व्लॉग यहीं पर एंड कर ले रही हूं आप लोगों से ले लेती हूं विदा पिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में लेकिन जाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी क मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो को लाइक कीजेगा और अपनी फैमिली और फ्रेंट्स के साथ से शेयर कीजेगा दोस्तों और इस यगर अपना प्यार और आशिरवात बनाए रखेगा बाबाई